सब्सक्राइब और प्रेस दे बेल आइकन फोर लेटेस अबडेट आम तौर पर फूड अलर्जी के शुरुवात बश्चपन में ही हो जाती है यूं तो किसी भी खाने से फूड अलर्जी हो सकती है लेकिन कुछ प्रड़क्स ऐसे होते हैं जो खास तौर पर अलर्जी के लिए जिम्मेदार होते हैं फूड अलर्जी होने पर फॉरण मेडिकल चेक अप करवा ले ना चाहिए आपको बता दें कि बॉड़ी में एंटी बॉड़ी का लेवल जादा होने पर फूड अलर्जी हो जाती है इसके लिए जिस चीज से या फिर जिस फूड से अलर्जी होती है आपके लिए बहतर होगा कि उस चीज को ना खाएं और दूरी बनाए रखें कम से कम तब तक तो नहीं जब तक ये पूरी तरह से ठीक ना हो जाए फूड अलर्जी से एना फ्लेक्सिस होने का खत्रा रहता है जिससे जान भी जा सकती है फूड अलर्जी के चलते अस्थमा, एक्जिमा और दूसरे डिसॉर्डर्स भी हो सकते है डॉक्टर्स की माने तो फूड अलर्जी का एक मात्र इलाज है कि उस खाने को ना खाएं जिससे आपको तकलीफ होती है और अलर्जी होती है इसलिए कुछ भी खाने से पहले ये तैय कर ले कि वो आपके शरीर के लिए सही है या नहीं आपको वो सूट करता है या नहीं ताकि आप अलर्जी से बचे रहें हेल्डेक्स आशिवाने की रिपॉर्ट सब्सक्राइब और प्रेस दे बेल आइकन फो लेटेस अबडेट